हेलो दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है मेरे channel defence and sports army में। फ्रेंड्स, आज की जो हमारी वीडियो है वो असम राइफल्स के हवलदार क्लर्क के फिजिकल और ट्रेड टेस्ट के ऊपर है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। और आज की वीडियो में हम बहुत खास जानकारी के बारे में बात करेंगे दोस्तों कि हवलदार क्लर्क का जो ट्रेड टेस्ट होता है वो किस प्रकार से होता है और आपको कैसे तैयारी करनी है कि आप हवलदार क्लर्क की जो भर्ती है उसको आप क्लियर कर सको। क्योंकि काफ़ी सारे भाई असम राइफल्स में क्लर्क के वैकेंसी को फिल करते हैं, ठीक है, और बहुत अच्छा कंपटीशन होता है क्लर्क के अंदर। तो आपको पता ही है कि इसमें जो ट्रेड टेस्ट में आप लोग को टाइपिंग करनी होती है, तो टाइपिंग की तैयारी कैसे करें, कैसा पैराग्राफ आता है, ठीक है, किस प्रकार से आपको प्रैक्टिस करके जाना है कि वहाँ पे आप अपना टाइपिंग क्लियर कर सको। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो में दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोग को बता देता हूँ कि अगर आपको क्लर्क में फॉर्म भरना है तो क्लर्क में कौन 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 फॉर्म भर सकता है, ठीक है। तो क्लर्क में मेल और फीमेल कैंडिडेट दोनों अप्लाई कर सकते हैं। बात ध्यान से सुनना, मेल और फीमेल कैंडिडेट दोनों के लिए ये वैकेंसीज आई हुई हैं, आप इसमें भर सकते हो। आप टेन प्लस टू अगर पास हो, मतलब अगर आप ट्वेल्थ पास हो और आपकी आप ट्वेल्थ पास हो किसी भी स्ट्रीम से, चाहे साइंस चाहे कॉमर्स चाहे आर्ट्स, तो आप क्लर्क की जो वैकेंसी है उसको फिल कर सकते हो, फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों एज की, तो एज आपकी 18 से मैक्सिमम 25 साल तक होनी चाहिए एज आपकी, ठीक है। ये मेल और फीमेल कैंडिडेट दोनों के लिए है। बात करें दोस्तों हाइट की, तो हाइट यहाँ पे जो मेल कैंडिडेट्स के लिए रहने वाली है ऑल इंडिया वो 165 सेंटीमीटर रहेगी और फीमेल के लिए 152 सेंटीमीटर रहेगी, ठीक है। तो दोस्तों आगे की बात करते हैं, इसकी जो फिजिकल जो इसका सेंटर है क्लर्क वालों का, कि इसका फिजिकल कहाँ होगा, तो क्लर्क वालों का जो फिजिकल दोस्तों फिक्स है, इनका सेंटर दीपू आपका होता है, ठीक है। तो दीपू में आप लोग का फिजिकल भी होगा और आप लोग का ट्रेड टेस्ट मतलब आपकी टाइपिंग भी दीपू में ही होगी, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों इनके फिजिकल की, तो इनके जो फिजिकल में जो सबसे पहले है वो आप लोग का रनिंग है। रनिंग आप लोग की पाँच किलोमीटर की होगी, जिसमें आपको टाइम जो है कि चौबीस मिनट आप लोग को दिया जाएगा। मतलब आपको पाँच किलोमीटर चौबीस मिनट के अंदर आपको क्वालिफाई कर लेना है, ठीक है। जैसे आपको पता है कि जो दीपू है वो थोड़ा रनिंग के लिए एक हार्ड एरिया है, तो आप लोग को वहाँ पे थोड़ा अच्छा से प्रैक्टिस करना है ताकि आप वहाँ पे अपना रनिंग वहाँ पे क्लियर कर सको, ठीक है। अब बात करें रनिंग जैसे ही आप लोग पास कर लोगे तो वहाँ आप लोग का जो भी आपको आपका जो पीएसटी होगा, आपकी हाइट मेज़रमेंट, चेस्ट मेज़रमेंट और वेट, वो होने के बाद आप लोगों को जो है अगले दिन टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा, मतलब आप लोग को ट्रेड टेस्ट के लिए वहाँ पे बुलाया जाएगा। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको बता दूँ कि अगर आपने इंग्लिश में वहाँ पे टाइपिंग करनी है तो आपको थर्टी फाइव वर्ड मिनट Thirty five word per minute आप लोग को होना चाहिए आपकी स्पीड, और अगर आपको हिंदी में करना है तो थर्टी वर्ड पर मिनट आपकी हिंदी में स्पीड होनी चाहिए। बात करें दोस्तों कि आप में से काफ़ी सारे भाई लोग कंफ्यूज रहते हो कि सर टाइपिंग जो होगी वो कौन से सॉफ्टवेयर पे होगी, ठीक है। आ, हमें पैराग्राफ मिलेगा, पेपर मिलेगा या न्यूज़पेपर देख के टाइपिंग करनी है, तो नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हो, आप लोग का सॉफ्टवेयर पे टाइपिंग होगी जिसे हम बोलते हैं वन लाइनर सॉफ्टवेयर, ठीक है। तो इस सॉफ्टवेयर पे आपकी टाइपिंग होगी, ठीक है, और कोई घबराने की बात नहीं है, आप लोग को स्क्रीन पे देख के ही टाइप करना है, बहुत ही ईजी है दोस्तों। अगर आप वहाँ पे घबराओगे तो आप लोग वहाँ पे टाइपिंग में फ़ेल होगे, ठीक है। घबराना नहीं है एकदम, अभी से आप लोग प्रैक्टिस करना अगर आप स्टार्ट कर दोगे तो अभी आप लोग के पास दो ढाई महीने हैं, ईजिली आप टाइपिंग वहाँ पे आप क्लियर कर सकते हो। चलिए दोस्तों आगे की बात करते हैं, ये पॉइंट मैं बाद में लूँगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं बता दूँ ना कि आप लोग का सॉफ्टवेयर पर टाइपिंग होगा, ठीक है, ये तो आप लोग का कन्फ्यूजन दूर करो लो। तो एट्थ पॉइंट आपको बताता हूँ, इसमें आपको कोई भी पैराग्राफ वहाँ पे नहीं मिलने वाला अलग से कि इसको देख करके टाइप करो, नहीं, आप लोग को ऑन स्क्रीन टाइपिंग करनी होगी। दूसरी बात करते हैं, जो आपको टाइपिंग में जो टाइमिंग मिलेगी, ठीक है, वो दस मिनट मिलेगी। जैसे कि मैं पिछले साल का अपने कैंडिडेट का आप लोग को एक स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ, ये उसने टाइपिंग वहाँ पर दिया था, हालांकि वो क्वालिफाई नहीं हुआ था, आप लोग रिजल्ट में देख सकते हो यहाँ पे क्वालिफाई नहीं था, क्योंकि जो इसकी एवरेज स्पीड थी वो thirty one point six zero word per minute थी, तो इसीलिए वो नहीं हो पाया, ठीक है। तो आप लोगों को मैं पहले बता दूँ, जो टाइमिंग है वो आप लोग को दस मिनट मिलेगी। यहाँ आप देख सकते हो टेस्ट टाइम ड्यूरेशन दस मिनट, तो दस मिनट के अंदर आप लोग को thirty five word per minute के स्पीड से आपको टाइपिंग करनी है वहाँ पे, ठीक है। अब इसके अंदर कंडीशंस क्या क्या हैं वो समझ लीजिए आप लोग। आप लोग को जो सत्रह वर्ड है वो इनकरेक्ट वर्ड अगर आप टाइप करते हो तो सत्रह वर्ड आप इनकरेक्ट टाइप कर सकते हो, वहाँ पे वो इग्नोर होगा, ठीक है। लेकिन सत्रह वर्ड के बाद जैसे ही आप अठारहवां वर्ड जो आप टाइप करोगे तो वहाँ पर आप लोगों को उस जगह पे दस वर्ड आपको लिखने पड़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को समझने की बात है, इस लिमिटेशन को समझो और यहाँ पे अगर आप टाइपिंग कर रहे हो तो आप लोग अपने एक्यूरेसी पर ध्यान देना स्टार्ट कर दो, ठीक है। एक्यूरेसी अगर आप लोग की 90 प्लस जाएगी तो बहुत आप लोग को फ़ायदा होने वाला है। वहाँ पे अगर आप लोग 35 वर्ड पर मिनट भी मारोगे तो भी आप इजीली वहाँ पर आराम से क्रैक कर सकते हो, लेकिन अपने एक्यूरेसी पे आपको ध्यान देना है, ठीक है। और टाइपिंग के लिए दोस्तों मैं एक अलग सी आप लोग को वीडियो दिखाऊंगा कि किस प्रकार से आप लोग को वहाँ पे टाइपिंग करनी है, क्योंकि किस प्रकार से वहाँ पे ग्रुप बैठता है, ठीक है। वहाँ से पाँच से छः बंदों का एक ग्रुप बैठता है, तो ग्रुप में आपको किस प्रकार से टाइपिंग करनी है। और अब आ जाते हैं दोस्तों इसमें कि जो सॉफ्टवेयर पे आप टाइपिंग करोगे वो वन लाइनर सॉफ्टवेयर होता है। वन लाइनर सॉफ्टवेयर मैं आपको दिखा देता हूँ। वन लाइनर सॉफ्टवेयर ये होता है कि मतलब आपने एक लाइन लिखा और आप लोग को एक लाइन टाइप करना है, ठीक है। ऊपर जो लाइन है वही लाइन आपको नीचे टाइप करना है, इसे वन लाइनर सॉफ्टवेयर बोलते हैं। अब आते हैं हम लोग यहाँ पे कि आपको टाइपिंग प्रैक्टिस अगर करनी है तो किस पे करनी है। तो मैं जो टाइपिंग प्रैक्टिस करता हूँ, मैं खुद भी और बाकी जो कैंडिडेट्स करते हैं, तो टाइपिंग बाबा, ठीक है, टाइपिंग मास्टर और सोनी टाइपिंग ट्यूटोरियल। मैं सबसे बेस्ट तो सोनी टाइपिंग ट्यूटोरियल्स को ही मानता हूँ, ठीक है, क्योंकि जितनी भी दोस्तों ये एग्ज़ाम्स होते हैं खासकर क्लर्क के, तो लगभग टेस्ट में सोनी टाइपिंग ट्यूटर ही यूज़ किया जाता है। तो आप लोग इस पर अगर टाइपिंग करोगे तो आप जब भी टाइपिंग टेस्ट देने जाओगे तो आपको वहाँ पे कुछ नया नहीं लगेगा, आपको लगेगा यार ये तो मैंने घर पे प्रैक्टिस करी थी, तो आप वहाँ पे ईजिली टाइपिंग अपना पास कर सकते हो, ठीक है। थर्टीन पॉइंट्स में आते हैं, तो थर्टीन पॉइंट्स में आप लोग को टाइपिंग सर्टिफिकेट वहाँ पे चाहिए दोस्तों, ठीक है। ये क्यों चाहिए मैं बताता हूँ, इसका इंपॉर्टेंस क्या है वहाँ पे। जब आप अपना फॉर्म फिल कर रहे होगे ASSAM RIFLES HAVILDAR CLERK का, तो वहाँ पे आप लोग को अपना टाइपिंग सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा, ठीक है। एक तो आप लोग को फॉर्म को फिल करने के लिए टाइपिंग सर्टिफिकेट चाहिए, दूसरा जब आप लोग अपना फिजिकल देने जाओगे तो वहाँ पर भी आप लोग का टाइपिंग सर्टिफिकेट चेक होगा। तो टाइपिंग सर्टिफिकेट्स आप लोग अपना अपना जो भी है अपने कंप्यूटर से, मतलब जो भी आप लोग के एरिया में कंप्यूटर टाइपिंग का सेंटर है, वहाँ से आप अपना कंप्यूटर सर्टिफिकेट बनवा सकते हो, ठीक है। उसके बाद अगर आप लोग टाइपिंग क्लियर कर लेते हो तो आप लोग को जो है कि रिटन एग्ज़ाम का एडमिट कार्ड मिल जाएगा और लगभग आप लोग को पंद्रह से बीस दिन के बीच में आप लोग का एग्ज़ाम भी कंडक्ट करा लिया जाएगा। अब दोस्तों नेक्स्ट वीडियो जो मैं क्लर्क वालों की बनाऊंगा वो एग्ज़ाम सिलेबस और लास्ट ईयर में किस प्रकार से क्वेश्चन आए थे इसके क्लर्क के, क्योंकि इसका जो पेपर था वो मेरे पास अवेलेबल था, तो आप लोग के लिए वो नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगा कि किस प्रकार से आप लोग का एग्ज़ाम इसमें कराया जाएगा, किस प्रकार के क्वेश्चन आए थे, सिलेबस कैसा होता है, ठीक है। और वीडियो आप लोगों को कैसे लगी, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है दोस्तों। और अगर आप लोगों को कोई डाउट है तो मुझे वो कमेंट कर सकते हो, ठीक है। जय हिंद।